हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। साल 2013 में चाइना अपने belt and road initiative को शुरू करता है, जिसके बारे में ये कहा जाता है कि इस belt and road initiative में लगभग 150 से भी अधिक देश इसके मेंबर हैं। साथ में पास्ट से लेके अब तक प्रेजेंट तक कोई भी ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम नहीं डिजाइन किया गया जो belt and road initiative के इतना बड़ा हो। साथ में बहुत सारे वेस्टर्न मीडियाज ये क्लेम करते हैं कि चाइना का belt and road initiative इतना बड़ा है कि ये कभी भी इसको फुलफिल नहीं किया जा सकता है। लेकिन उसी के साथ ये भी एक रियलिटी है कि इसी चाइना का belt and road initiative के तहत चाइना बहुत ही अपना स्ट्रॉन्ग प्रेजेंस फेल्ट करवाया है मिडिल ईस्ट में, लैटिन अमेरिका में और बहुत सारे अफ्रीकन कंट्रीज में। इसी में आगे बढ़ते हुए चाइना के ऑयल कंपनी को इराक में ऑयल और गैस फील्ड मिल जाता है, जहां पे वो एक्सप्लोरेशन करेंगे। क्या है ये पूरा मामला, इसके बारे में हम समझेंगे, मगर आगे बढ़ूं इससे पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। ये तेरह मई का आर्टिकल है जो हमें साफ-साफ बता रहा कि इराक के ऑयल और गैस फील्ड में चाइना अब एक्सप्लोरेशन करेगा। साथ में ऑलरेडी इराक में European कंट्रीज के ऑयल कंपनी, साथ में यूएस के भी ऑयल कंपनीज ऑलरेडी यहाँ पे काम कर रहे हैं। इसका ये मतलब होता है कि चाइना European कंट्रीज और यूएस के साथ डायरेक्टली इन कॉम्पिटिशन है इराक में। उसके बाद ऑलमोस्ट सारे मिडिल ईस्ट में जो देश है उनके पास ऑयल और गैस रिजर्व है। इसका ये भी मतलब होता है कि चाइना अपने एनर्जी रिक्वायरमेंट को और भी डाइवर्सिफाई कर रहा। साथ में हम सबको पता है कि ईरान आज के डेट में एक सैंक्शनड देश है, उसके बावजूद चाइना ईरान से ऑयल परचेस करता है और वहीं पे यूएस खड़े होके देखता रहता है। तो कहने का मतलब है कि भले चाइना से हमारे रिलेशन अच्छे नहीं हो, लेकिन फिर भी हमें ये मालूम रखना चाहिए कि एग्जैक्टली चाइना क्या कर रहा और हम चाइना से कितना पीछे या कितना आगे हैं। ये इराक का मैप है जहां पे स्पेसिफिकली ये बताया जा रहा है कि इराक में कहां कहां पे ऑयल और गैस फील्ड है। जो ये आप ग्रीन डॉट्स देख रहे हैं ये रिप्रेजेंट कर रहा है ऑयल फील्ड को, और ये जो येलो आप देख रहे हैं ये रिप्रेजेंट कर रहा है गैस फील्ड को। तो अगर आप बहुत ही ध्यान से इस मैप को देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि इराक में ऑयल और गैस का जो प्रेजेंस है वो बहुत ही ज्यादा है। और ये कहने की जरूरत नहीं है कि जिस देश के पास जितना नेचुरल मिनरल्स रहेगा उस देश में उतना ही बाहर के जो देश रहेंगे वो इंटरेस्टेड रहेंगे। तो मिडिल ईस्ट में जो क्राइसिस है उसके पीछे का एक जो सबसे बड़ा वजह है वो है ऑयल और गैस का रिजर्व। साथ में अगर हम 2016 के डेटा को रेफर करें तो हमें समझ में आता है कि इराक के पास दुनिया का फिफ्थ लार्जेस्ट ऑयल रिजर्व है। अगर इसको मैं फर्दर ब्रेक डाउन करता हूं तो इराक के पास इतना ऑयल है कि अगर वो किसी भी देश को एक्सपोर्ट नहीं करेगा तो लगभग साढ़े चार सौ साल तक इराक सेल्फ सफिशिएंट है और उसे एनर्जी के बारे में सोचना नहीं पड़ेगा। तो ये बताता है कि इराक में कितना ज्यादा ऑयल का प्रेजेंस है। और उसके बाद अगर हम स्पेसिफिकली बात करें इराक के बारे में तो जिस तरीके से नेटो फोर्सेस ने इराक पे अटैक किया था और सद्दाम हुसैन के रिजीम को चेंज किया था, और उसके बाद ये क्लेम किया जा रहा था कि इराक में एक डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर का सरकार बनेगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। एज अ रिजल्ट ये होता है कि नेटो फोर्सेस खास करके यूएस को लेके यहाँ के जो कॉमन सिविलियंस है उसके अंदर काफी गुस्सा है। उसी गुस्से का फायदा उठा रहा है चाइना, जहां पे ये अपने belt and road initiative के तहत स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज बना रहा। साथ में चाइना बहुत ही अच्छे तरीके से अपने कल्चर को वहां के स्कूल और यूनिवर्सिटीज में पढ़ा रहा। तो एक चीज को आप समझिए बहुत ही न्यूट्रल पर्सपेक्टिव से, वो ये है कि एक तरफ कुछ देश आपके देश में अटैक करते हैं और आपके देश का जो स्ट्रक्चर है उसको कंप्लीट तरीके से तबाह बर्बाद कर देते हैं। साथ में एक दूसरा देश आता है जो आपके देश में रोड बना रहा, इलेक्ट्रिसिटी डेवलप कर रहा, यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस बना रहा। तो डेफिनेटली जो देश आपके देश के अंदर कंस्ट्रक्शन कर रहा उस देश के लिए आपके दिल में एक रिस्पेक्ट का भावना जाग जाएगा। एग्जैक्टली कुछ वैसा ही देखा जा रहा है कॉमन इराकीज में चाइना के लिए। दिमाग में एक सवाल आ सकता है कि एग्जैक्टली इराक अपने ऑयल फील्ड या गैस फील्ड को लीज पे क्यों दे रहा। तो बहुत बार ऐसा होता है कि आपके देश के पास वो टेक्नोलॉजी नहीं होता है जो टेक्नोलॉजी का रिक्वायरमेंट है उस वक्त ऑयल और गैस को एक्सप्लोर करने के लिए। तो चाइना के पास वो सब टेक्नोलॉजीज है, यूरोपियन कंट्रीज के पास वो सब टेक्नोलॉजीज है जिसके मदद से ऑयल और गैस को एक्सप्लोर किया जा सके। इसी के लिए इराक को अपने ऑयल और गैस फील्ड को लीज पे देना पड़ रहा, जिसमें कहने की जरूरत नहीं है कि इराक में आज भी डोमिनेंस है यूरोपियन कंट्रीज का, और अब रिसेंटली जो डोमिनेंस है वो देखा जा रहा है Chinese कंपनी का। तो कहने का मतलब है कि यूएस और चाइना के बीच में जो टेंशन है ये फर्दर और भी बढ़ेगा, क्योंकि दोनों देशों के जो कंपनीज है वो एक ही लोकेशन पे आके आपस में कंपटीशन बढ़ा रहे हैं। जब हम इन सब आर्टिकल्स को पढ़ेंगे तो हमें बैक ऑफ द माइंड में अपने देश भारत के बारे में ध्यान रखना है कि एग्जैक्टली हमारा क्या डेवलपमेंट है और इन सब देशों से हम कितना पीछे हैं, और खास करके हमें अपना कंपैरिजन चाइना के साथ करना है कि चाइना किस तरीके से अपना ग्लोबल एक्सपेंशन कर रहा। उसके बाद क्योंकि इराक के पास बढ़ चढ़कर ऑयल और नेचुरल गैस का प्रेजेंस है, तो यहां से भी चांसेस काफी हाई है कि चाइना यहां से सस्ते कीमत पे तेल खरीदेगा और ऑलरेडी खरीद रहा, जैसा कि चाइना ईरान के साथ कर रहा। तो भले हमारा रिलेशन चाइना के साथ अच्छा ना हो, लेकिन हम इन सब न्यूज को या इंफॉर्मेशन को हम इग्नोर नहीं कर सकते हैं। तो अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें तो हमें समझ में आता है कि भले चाइना का belt and road initiative के बारे में ये कहा जा रहा हो कि ये एक फेल्ड प्रोजेक्ट है, लेकिन इसी प्रोजेक्ट के तहत चाइना बहुत सारे अलग-अलग लोकेशन पे अपना डोमिनेंस दिखाने में कामयाब हुआ है। और साथ में हमें यह भी समझ में आता है कि आने वाले कुछ सालों में चाइना और यूएस के बीच में रिलेशन अच्छे होने के जो चांसेस है वो भी ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल है, और Chinese कंपनीज डायरेक्टली कंपटीशन में है यूरोपियन कंपनीज के साथ में। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.